राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में आप सभी राष्ट्रवासियों का हार्दिक स्वागत है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 मार्च को द्वारका एक्सप्रेस वे का उद्घाटन करेंगे। वह एक रोड शो भी करेंगे जो दिल्ली से शुरू होकर गुरुग्राम में समाप्त होगा। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने जानकारी साझा की। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री मोदी को तीसरी बार वाराणसी से लोकसभा प्रत्याशी बनाए जाने पर हर्ष व्यक्त करते हुए उनका प्रदेशवासियों की ओर से अभिनंदन किया। बिहार सरकार ने भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी ब्रजेश मेहरोत्रा को नया मुख्य सचिव नियुक्त किया। प्रवर्तन निदेशालय ने कथित जमीन हड़पने और नौकरशाही नियुक्तियों में रिश्वत लेने के मामले में धन शोधन जांच के तहत चेन्नई में राजनीतिक रूप से जुड़े कुछ लोगों के खिलाफ छापे मारे। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने थोक दवाओं और चिकित्सा उपकरणों के निर्माण के लिए देश भर में 40 नए संयंत्रों का उद्घाटन किया। इस कदम से दवाओं में इस्तेमाल होने वाली महत्वपूर्ण सामग्रियों और चिकित्सा उपकरणों के क्षेत्र में आयात पर निर्भरता कम करने में मदद मिलेगी। केंद्र ने भारत के पर्यटन क्षेत्र में स्वच्छता प्रथाओं को बढ़ाने के प्रयासों के तहत लोकप्रिय स्थलों पर सौंदर्य और स्वच्छता मानकों को बढ़ाने के लिए स्वच्छता ग्रीन लीफ रेटिंग नामक पहल शुरू की। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो ने मणिपुर जातीय हिंसा के दौरान विष्णुपुर पुलिस शस्त्रागार से हथियार और गोला बारूद की लूट के मामले में 7 आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अधिकारियों ने मौसम संबंधी परिस्थितियों में सुधार होने के बाद रविवार सुबह जम्मू कश्मीर राष्ट्रीय राजमार्ग पर यातायात बहाल करने के प्रयास तेज कर दिए। भोजपुरी अभिनेता पवन सिंह ने बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। प्रोजेक्ट अलंकार के अंतर्गत 1735 लाख से 26 राजकीय अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में अतिरिक्त कक्षा कक्ष, स्वच्छ पेयजल, बालक बालिका शौचालय, प्रयोगशाला, पुस्तकालय कक्ष, मल्टीपर्पज हॉल का शिलान्यास तथा 7.58 करोड़ से 141 राजकीय अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में 330 स्मार्ट क्लासरूम की स्थापना व स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत 4500 छात्र छात्राओं को टैबलेट स्मार्टफोन का वितरण कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी कार्यक्रम में मौजूद रहे। इस दौरान सीएम योगी ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि छात्र छात्राओं को टैबलेट स्मार्टफोन का वितरण कार्यक्रम नवंबर 2021 में प्रारंभ किया गया था। सीएम ने कहा कि इसे प्रदेश की युवा शक्ति को डिजिटल बनाने के उद्देश्य से शुरू किया गया।
आज एक साथ तीन बड़े कार्यक्रम को हम आगे बढ़ा रहे हैं।
जिनमें अभी मंच पर आपने देखा होगा कुछ छात्रों को स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण हुआ। इसके साथ ही गोरखपुर की 330 स्मार्ट क्लासेज को शुभारंभ करने के लिए प्रमाण पत्र वितरण का भी एक कार्यक्रम है और प्रोजेक्ट अलंकार के अंतर्गत गवर्नमेंट इंटर कॉलेजेज में, गवर्नमेंट गर्ल्स इंटर कॉलेजेज में या सरकार के द्वारा अनुदानित अशासकीय इंटर कॉलेजेज में भवन निर्माण के लिए सरकार के अनुदान कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का एक नया अभियान है। इस कार्यक्रम में जुड़े हुए प्रदेश भर के हमारे सभी जो संस्थाएं आज इस कार्यक्रम के साथ जुड़ी हुई हैं उसके भी प्रधानाचार्य और वहां के छात्र छात्राएं भी होंगी। इन सभी कार्यक्रमों के लिए मैं उत्तर प्रदेश के उन लाखों छात्र छात्राओं को जो इस अभियान से लाभान्वित होने वाले हैं, विद्यालयों को, उनके शिक्षकों को, प्रधानाचार्यों को और शासकीय सहायता प्राप्त अशासकीय विद्यालयों के प्रबंधकों को भी मैं हृदय से बधाई देता हूं, अपनी शुभकामनाएं देता हूं। तीन प्रकार के जो एक कार्यक्रम है, जिसमें पहला मैंने बताया कि टैबलेट और स्मार्टफोन 2021 में, नवंबर 2021 में हम लोगों ने इस योजना को प्रारंभ किया था। इसके पीछे का उद्देश्य था कि हम प्रदेश की अपनी युवा शक्ति को डिजिटली सक्षम बना सकें। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि पिछले 2-3 वर्ष के अंदर हम लोगों ने प्रदेश के अंदर 20 लाख से अधिक छात्रों को अब तक टैबलेट और स्मार्टफोन उपलब्ध करवाने का काम किया है, जिस क्रम में आज गोरखपुर में भी 4000 से अधिक विद्यार्थियों को ये सुविधा उपलब्ध करवाई जा रही है। बिना भेदभाव के हर युवा को, जिससे वह तकनीकी दृष्टि से डिजिटली अपने आप को सक्षम कर सके। आप इसमें देखेंगे आपके टैबलेट स्मार्टफोन में केंद्र और राज्य सरकार की युवाओं से जुड़ी हुई सभी प्रकार की, छात्रों से जुड़ी हुई सभी प्रकार की योजनाओं को उसमें जोड़ा गया है। आप अगर उस स्मार्टफोन और टैबलेट को देखेंगे तो उसके माध्यम से आपको केंद्र और राज्य शासन से जुड़ी हुई सभी महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त हो जाएंगे और उसके अनुरूप आप अपने आप को तैयार करके स्वावलंबन के रूप में अपने जीवन को आगे बढ़ाने में योगदान देकर के प्रधानमंत्री मोदी जी के विकसित भारत की परिकल्पना को साकार करने में अपना योगदान दे पाएंगे। तो एक टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण का एक कार्यक्रम, इसमें हमें 2 करोड़ युवाओं को इस योजना के साथ जोड़ना है और यूपी को डिजिटल इंडिया मिशन के साथ देश के अग्रणी राज्य के रूप में स्थापित करना है। और इसके लिए इस बड़े कार्यक्रम में आज मुझे गोरखपुर में इतने युवा विद्यार्थियों के साथ जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ है, जिन्हें टैबलेट और स्मार्टफोन प्राप्त हुआ है, उन सबको मेरी बधाई। जिन्हें नहीं प्राप्त हुआ है वे इंतजार करें, उनको भी इस योजना का लाभ अवश्य प्राप्त होगा। इसके लिए मैं अभी से उनको अपनी शुभकामनाएं देता हूं। दूसरा है स्मार्ट क्लास का। आपने देखा होगा 141 विद्यालयों के 330 क्लासरूम में आज एक साथ स्मार्ट क्लास की स्थापना का कार्यक्रम भी ये सीएसआर निधि से हम पैसा दिला रहे हैं। हर विद्यालय में दो दो ऐसी क्लासरूम होंगी जिस क्लासरूम में हम लोग विद्यार्थियों को इसके माध्यम से जोड़ देंगे और इसका उपयोग तो बहुत अच्छा हो सकता है। अगर संस्थाएं चाहेंगी तो उस स्मार्ट क्लास के साथ डिजिटल लाइब्रेरी को जोड़ सकते हैं। स्मार्ट क्लास और टैबलेट और स्मार्टफोन आपको स्मार्ट युवा के रूप में भी प्रस्तुत करेगा देश और दुनिया के सामने। तो इस कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाने जा रहे हैं और इस कार्यक्रम के तहत आज इतने युवा विद्यार्थियों के साथ मुझे जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ है। जिन्हें सुविधा प्राप्त हो रही उन सबको हृदय से बधाई, उन सबको मेरी शुभकामनाएं।
छत्तीसगढ़ के जशपुर में स्वर्गीय शत्रुंजय प्रताप सिंह जुदेव स्मृति क्रिकेट प्रतियोगिता का समापन कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी कार्यक्रम में मौजूद रहे। इस दौरान सीएम ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि स्वर्गीय Shatrunjay Pratap Singh Judev memorial flood light tennis ball अंतर्राज्यीय क्रिकेट प्रतियोगिता बहुत बड़ा आयोजन है। यह विगत 7 वर्षों से लगातार आयोजित की जा रही है। सीएम साय ने आयोजन के लिए यंग तिरंगा समिति को प्रतिवर्ष 10 लाख रुपए देने की घोषणा की।
आज जशपुर की इस पावन भूमि में स्वर्गीय शत्रुंजय प्रताप सिंह जूदेव की स्मृति में यंग तिरंगा समिति के द्वारा आयोजित फ्लड लाइट क्रिकेट प्रतियोगिता 2024 और आज ये समापन का अवसर पूरे जशपुर और जशपुर क्षेत्र के क्रिकेट प्रेमी सज्जनों, माताएं, बहनें, युवा साथियों और आज फाइनल मैच में भाग ले रहे फॉरेस्ट 11 जम्मू से जो टीम आई है और रंगीला जो रांची झारखंड से टीम आई है, ऐसे टीम, दोनों टीम के कप्तान, खिलाड़ी बंधुगण और मीडिया के मित्रों, और ये प्रतियोगिता विगत 7 वर्षों से लगातार चलते आ रहा है और मुझे लगता है कि हर बार के प्रतियोगिता में आप लोगों ने बुलाया है, सम्मान किया है, इसके लिए आप सब लोगों के आभारी हैं। और पहले हम सांसद तो केंद्रीय राज्य मंत्री के नाते शामिल होते रहे हैं, लेकिन इस बार पूरे जशपुर वासियों का आशीर्वाद, स्वर्गीय दिलीप सिंह जूदेव जी का आशीर्वाद, बालाजी भगवान का आशीर्वाद, माता चंडी का आशीर्वाद कि आज इस फाइनल प्रतियोगिता में आपका ये भाई, आपका बेटा छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में आप सब लोगों के बीच में है। मैं बहुत बहुत इस अवसर पर आप सब लोगों का अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं और स्वर्गीय शत्रुंजय प्रताप सिंह जूदेव जी को इस अवसर पर विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। स्वर्गीय शत्रुंजय प्रताप सिंह जूदेव जी युवाओं के दिल के धड़कन थे, युवा हृदय सम्राट थे। आज उनकी स्मृति में एक बीड़ा हमारे जशपुर के युवाओं ने उठाया है। यंग तिरंगा के माध्यम से एक क्रिकेट प्रतियोगिता रख के मेरी शुभकामनाएं हैं, आगे भी इसी तरह से इसका आयोजन, प्रतियोगिता का आयोजन होता रहे और भव्य होता रहे। क्षेत्र की विधायक महोदया जो यंग तिरंगा समिति की जो मांग है, मांग पत्र को यहाँ पर पढ़ के सुनाई है और इसमें खर्चा तो होता ही है, इतना भव्य हो रहा है तो होगा ही। और इसके संचालन के लिए प्रतिवर्ष 10 लाख रुपए की मांग यंग तिरंगा समिति के तरफ से आई है। मैं मुख्यमंत्री के नाते घोषणा करता हूं कि अब प्रतिवर्ष इस प्रतियोगिता के आयोजन के लिए छत्तीसगढ़ सरकार से 10 लाख रुपए यहां पर मिलेंगे, ताकि एक सहयोग हो सकेगा। और आज मैं यहां पर जम्मू की टीम और झारखंड की टीम का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये प्रतियोगिता विगत 15 दिनों से चल रहा है। आप सभी क्रिकेट के प्रेमी 15 दिनों तक ये खेल का आयोजन और इसका आनंद आप सब लोग लिए होंगे। मैं सभी खिलाड़ी बंधुओं को शुभकामनाएं देता हूं। जितनी भी टीम देश के विभिन्न क्षेत्रों से यहां पर आए, पिछले 15 दिनों में यहां पर अपने खेल का प्रदर्शन किए और आज जम्मू और रांची की टीम अपना खेल का प्रदर्शन कर रही है। सबको शुभकामनाएं हैं, सबके उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं। और छत्तीसगढ़ भी और छत्तीसगढ़ की सरकार भी खेल को बढ़ावा देने के लिए वचनबद्ध है। और मैं अवगत कराना चाहूंगा कि जो रायपुर में क्रिकेट का स्टेडियम है वो पूरे देश में तीसरे नंबर का है, थर्ड लार्जेस्ट और सुविधा की दृष्टि से तीसरे नंबर का है। छत्तीसगढ़ में खेलों के विकास के लिए वचनबद्ध है। क्योंकि बहुत विलंब हो गया है, इसलिए मैं और ज्यादा नहीं कहते हुए यंग तिरंगा समिति जशपुर का धन्यवाद करते हुए कि हर साल की भांति इस साल भी हमें यहाँ पर बुलाए, सम्मान किया। हम चाहेंगे कि आगे भी इसी तरह से आप लोगों का स्नेह मिलता रहे। और आज दोनों टीम को भी शुभकामनाएं हैं और ये आयोजन अच्छे से संपन्न हो जाए इसकी अपेक्षा करते हुए मैं आप सब लोगों का फिर से हृदय से अभिनंदन स्वागत करते हुए अपनी बात का समापन करता हूं। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।
दिल्ली भाजपा पार्टी मुख्यालय में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। इस अवसर पर बीजेपी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में सरकार ने सेवा, सुशासन, गरीब कल्याण तथा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ सेवा की अद्भुत मिसाल पेश की है। उन्होंने बताया कि अनेक जनहित के निर्णय पीएम मोदी के नेतृत्व में किए गए हैं। इसके साथ ही उन्होंने विश्वास व्यक्त करते हुए कहा कि इस बार भी पूर्ण बहुमत से बीजेपी की सरकार बनेगी।
पिछले एक दशक से निरंतरता के साथ विकास के प्रति समर्पित यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार ने सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण तथा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इस मंत्र के साथ एक सेवा की अद्भुत मिसाल देश में ही नहीं अपितु विश्व पटल पर प्रस्तुत किया है। अनेक जनहित के निर्णय पिछले 10 साल में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हुए। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने आग्रह से कहा कि इस बार भाजपा 370 और एनडीए 400 पार का संकल्प लेकर देशवासियों के सामने जाए। पिछले कुछ दिनों में हमने लक्ष्य ये रखा है कि भौगोलिक क्षेत्र भी बढ़े, प्रदेशों में भी हम बढ़े, साथ ही एनडीए का भी विस्तार करने का प्रयास पिछले कुछ दिनों में हमने किया है। जनता जनार्दन के आशीर्वाद से लगातार तीसरी बार पिछले 2 लोकसभा चुनाव से भी अधिक प्रचंड बहुमत केंद्र में पुनः माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जन जन की आशा एवं आकांक्षाएं पूरा करने वाली सरकार बनेगी, यह हमें विश्वास है। और ये हमें ही नहीं, देशवासियों के मन में भी है और इसलिए वो सब के मन से आवाज आ रही है, फिर एक बार मोदी सरकार।
पिछले कुछ दिनों में लोकसभा क्षेत्र में प्रदेशों में रायशुमारी होने के बाद काफी चर्चा जो हुई, उसके बाद प्रदेश चुनाव समिति के द्वारा विचार करते हुए हर लोकसभा क्षेत्र के लिए कुछ प्रदेशों के पहले फेज में नाम केंद्र की ओर आए। आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के साथ प्रदेश की चुनाव समिति ने और चर्चा उसमें की और अंतिम 29 फरवरी को केंद्रीय चुनाव समिति जो माननीय प्रधानमंत्री और माननीय अध्यक्ष जी की उपस्थिति में हुई, उसमें 16 राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेश में से 195 सीट्स का निर्णय हुआ। उसमें माननीय प्रधानमंत्री जी वाराणसी से चुनाव लड़ेंगे। 34 केंद्रीय मंत्री एवं राज्य मंत्री, इनके नाम इस सूची में 195 में है। एक लोकसभा अध्यक्ष जी का नाम भी है और 2 पूर्व मुख्यमंत्री, ऐसे 195 में उम्मीदवारों के नाम हैं। उसमें 28 हमारी मातृशक्ति है, 50 से कम उम्र वाले 47 युवा उम्मीदवार, 47 फीमेल 28, मातृशक्ति 28, यूथ 47, अनुसूचित जाति शेड्यूल कास्ट 27, शेड्यूल ट्राइब अनुसूचित जनजाति 18, पिछड़ा वर्ग ओबीसी 57। ऐसे सभी वर्गों को, सभी समाज को, सभी जातियों को प्रतिनिधित्व इस पहले लिस्ट में दिया है। इसमें जो प्रदेश के बारे में विचार हुआ उसकी सूची आज है। बाकी प्रदेशों की चर्चा दोबारा जब होगी तो उसके बाद वो देंगे, जिसमें उत्तर प्रदेश से 51 सीटों की आज घोषणा करेंगे, पश्चिम बंगाल 20 सीट्स की आज घोषणा करेंगे, मध्य प्रदेश 24 सीट्स की आज घोषणा करेंगे, गुजरात 15 सीटों की अभी हम घोषणा करेंगे, राजस्थान 15 सीटों की आज घोषणा करेंगे, केरल 12 सीटों की आज घोषणा करेंगे, तेलंगाना 9 सीट्स 9 की घोषणा करेंगे, असम 14 में से 11 की घोषणा करेंगे, झारखंड 11 की घोषणा करेंगे, छत्तीसगढ़ 11 उसकी घोषणा होगी, दिल्ली 5 की घोषणा होगी, 5, जम्मू कश्मीर 2, उत्तराखंड 3, अरुणाचल प्रदेश 2, गोवा 1, त्रिपुरा 1, अंडमान निकोबार 1, दमन एंड दीव 1। ऐसे 195 सीटों की अभी हम घोषणा कर रहे हैं।
अभी समय है एक ब्रेक का, हम चलते हैं ब्रेक पर, आप कहीं जाए नहीं, छोटा सा break।
Powered by Kamal Buildtech Private Limited, fulfilling promises. With our professional team and experience of delivering projects in past, we guarantee you peace of mind and top quality work in an affordable price. और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी राष्ट्रवासियों का स्वागत।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने लुधियाना से 13 स्कूल ऑफ एमिनेंस का शुभारंभ किया। इस दौरान केजरीवाल ने स्टाफ एवं विद्यार्थियों के साथ बातचीत की और स्कूल में मिल रही सुविधाओं के बारे में विद्यार्थियों से जाना। इस दौरान मीडिया को संबोधित करते हुए सीएम केजरीवाल ने कहा कि आज 13 स्कूल ऑफ एमिनेंस का शुभारंभ हुआ है। इन स्कूलों में शानदार classroom, lab, swimming pool, ground, उम्दा स्टाफ है। सीएम ने कहा कि पंजाब सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में शानदार काम किया है। उन्होंने कहा कि शिक्षा से ही देश की गरीबी दूर हो सकती है। इसके साथ ही सीएम केजरीवाल ने जनता से आप पार्टी को वोट देने की भी अपील की।
आज मुझे बेहद खुशी है कि पंजाब में 13 और नए स्कूल ऑफ एमिनेंस का उद्घाटन हो रहा है। उनमें से एक स्कूल में हम आज यहाँ खड़े हैं। इस स्कूल में अंदर घुसते ही जब पहली नज़र बिल्डिंग पे पड़ती है तो यकीन नहीं होता कि ये सरकारी स्कूल है। और एक बार अगर आप सारे सरकारी स्कूल का चक्कर लगाओ, जिस तरह के क्लासरूम्स हैं, जिस तरह की लेबोरेटरीज़ हैं, जिस तरह की फैसिलिटीज़ हैं, मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं कि अगर प्राइवेट में किसी ने ऐसा स्कूल बनाया होता तो बड़े आराम से 10-15 हज़ार रुपये महीने की फ़ीस रख लेता इसकी। 10,000 से तो ऊपर की फ़ीस होती है अगर ये प्राइवेट सेक्टर में इतना बड़ा स्कूल और इतना शानदार स्कूल होता तो। आज हम अपने बच्चों को, मज़दूरों के बच्चे, किसानों के बच्चे, रिक्शे वाले के बच्चे, गरीबों के बच्चे, प्लम्बर के बच्चे, इलेक्ट्रिशियन के बच्चे, जिन्होंने कभी सपने भी नहीं देखे थे कि हम कुछ बन पाएंगे, ये जो कॉन्फिडेंस हमारे बच्चों के अंदर आ रहा है, सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के अंदर अब जो कॉन्फिडेंस आ रहा है और जिस कॉन्फिडेंस के साथ वो बात कर रही है, हमने कई बच्चों से बात की, अभी एक साल ही हुआ उनको पढ़ते हुए, और एक साल के अंदर जिस किस्म का कॉन्फिडेंस हमारे बच्चों के अंदर, ये बहुत ही बढ़िया है। बहुत सारे हर बच्चे से हमने बात की, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, वो एक बच्चा बोला मैं मैकेनिकल इंजीनियर बनना चाहता हूँ, एक बोला मैं साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ। अब बच्चों ने सपने तो देखने चालू किए और उनके सपने ज़रूर पूरे होंगे, क्योंकि उनको भी वही अवसर मिलने चालू हो गए जो पहले अमीरों के बच्चों को मिलते थे, प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को मिलते थे। हमने बच्चों से पूछा कि पूरे पंजाब के अंदर इस किस्म का प्राइवेट स्कूल कोई मिलेगा? उन्होंने कहा नहीं, इस किस्म का कोई प्राइवेट स्कूल आप उठा के देख लो पंजाब का, और आज इस स्कूल से कंपेयर कर लो। आज हम बेस्ट एजुकेशन, मुझे फक्र है कि हमारी सरकार, मान साहब की सरकार, बेस्ट एजुकेशन दे रही है पूरे पंजाब में हमारे गरीब से गरीब बच्चों को।
पिछले साल स्कूल ऑफ एमिनेंस में एडमिशन के लिए 1 लाख बच्चों ने अप्लाई किया था, उनके टेस्ट हुए थे और 8200 बच्चों का एडमिशन हुआ था। और ये कोई छोटी बात नहीं है। पिछले लगभग हर हफ्ते 10 दिन में मेरा पंजाब आना होता है। दो दो सीएम पंजाब के स्कूलों में घूम घूम के स्कूलों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी सुना था कोई सीएम जाता था सरकारी स्कूलों के अंदर? कोई सीएम जाके सरकारी स्कूलों का जायजा लेता था कि स्कूल ठीक ठाक चल रहे हैं कि नहीं चल रहे? दो दो सीएम सरकारी अस्पतालों के अंदर, मोहल्ला क्लिनिक के अंदर जा जाके वहां का जायजा ले रहे हैं, उनको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। किसी ने सेहत का अंदाजा लिया था? किसी ने सेहत का जायजा लिया था? यही तो बुनियादी समस्याएं हैं। एक आम आदमी को क्या चाहिए? एक आम आदमी यही तो चाहता है कि मेरे बच्चे अच्छे पढ़ लिख जाएं, मेरे बच्चे बड़े होके हमारे परिवार का नाम रोशन करें, परिवार की गरीबी दूर करें। अब ये जितने बच्चे आज जिन बच्चों से मिले थे, ये बच्चे गरीब परिवारों से आते हैं। कोई बच्चा मैकेनिकल इंजीनियर बनना चाहता है, कोई डॉक्टर बनना चाहता है। ये जब बच्चे यहां से निकलेंगे, एक एक बच्चा महीने में 3-3, 4-4 लाख रुपए कमाएगा। आज उनके माँ बाप 7,000 8,000 रुपए महीना मुश्किल से कमा रहे हैं। तो जब बच्चा निकलेगा और 3-4 लाख रुपए महीना कमाएगा, उस एक परिवार की गरीबी तो दूर हो गई ना। एक ही चीज है जिससे हम अपने देश की गरीबी दूर कर सकते हैं, और वो है शिक्षा। अगर हमने अच्छी शिक्षा दे दी अपने बच्चों को, एक पीढ़ी के अंदर जब ये बच्चे घर से पढ़ाई पूरी कर करके, एक पीढ़ी में हम अपने लोगों की गरीबी दूर कर सकते हैं। उसी तरह से हमने कल, मुझे बेहद खुशी है, कल हमने 165 मोहल्ला क्लिनिक का उद्घाटन किया। अब पंजाब के कोने कोने में, हर कोने के अंदर पंजाब में एक मोहल्ला क्लिनिक बनाया, काफी जगह बन गया है, कुछ जगह बाकी है, वहां पे बना रहे हैं। सुखी रहो, स्वस्थ रहो, सेहत अच्छी दे भगवान आपको, कभी कोई बीमारी ना हो। लेकिन अगर बीमारी होती है तो खर्चे की चिंता मत करना। आम आदमी पार्टी की सरकार है, मान साहब हैं आपकी देखभाल करने के लिए, आपका सेहत की चिंता करने के लिए। आप लोगों से एक ही विनती है, जिस तरह से आप लोगों ने आशीर्वाद दिया था, 117 में से 92 सीट दी थी, अब ये इस चुनाव में भी आप 13 की 13 सीटें दे दो। अभी मान साहब अकेले लड़ रहे हैं, अगर ये 13 सीट जीत गए तो 13 हाथ हो जाएंगे मान साहब, जो दिल्ली में बैठ के केंद्र सरकार से आपके हक का पैसा छीन के लेके आया करेंगे। फिर अकेले नहीं लड़ना पड़ेगा भगवंत मान को, फिर ये 13 आपके हाथ होंगे, पंजाब के सिपाही 13 दिल्ली में बैठे होंगे, मजाल जो फिर केंद्र सरकार पंजाब के लोगों के साथ वो कर सके। आज बहुत अच्छा लगा आप लोगों के बीच में आके, आप सब ये स्कूल देख के।
भगवान करे पंजाब खूब तरक्की करे, खूब फले फूले और खूब खुशहाल हो। नमस्कार।
भारत जोड़ो न्याय यात्रा ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर में प्रवेश किया। इस दौरान राहुल गांधी ने यात्रा को संबोधित करते हुए कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू की गई है। उन्होंने कहा कि इस यात्रा में हमने न्याय शब्द जोड़ा है क्योंकि देश में जो नफरत फैल रही है उसका कारण अन्याय है। वहीं राहुल ने कहा कि देश में 40 साल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी देखने को मिल रही है क्योंकि जीएसटी और नोटबंदी ने छोटे उद्योगों को खत्म कर दिया।
कन्याकुमारी से कश्मीर तक यात्रा की। जब हम उस यात्रा पे थे, बहुत सारे लोग हमारे पास आए, कहते हैं देखिए आप कन्याकुमारी से कश्मीर तो चल लिए, मगर बाकी स्टेट्स का क्या होगा? बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, नॉर्थ ईस्ट के जो प्रदेश हैं, गुजरात, इनका क्या होगा? तो आपको दूसरी यात्रा करनी चाहिए। तो इसलिए हमने मणिपुर से महाराष्ट्र दूसरी यात्रा शुरू की। इसमें हमने न्याय शब्द जोड़ दिया। अब न्याय क्यों जोड़ा? क्योंकि इस देश में जो नफरत फैल रही है उसका कारण अन्याय है। किस प्रकार का अन्याय? आर्थिक अन्याय, सामाजिक अन्याय, किसानों के खिलाफ अन्याय, युवाओं के खिलाफ अन्याय। देश में 40 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज है। आपको मालूम है कि हिंदुस्तान में पाकिस्तान से दुगनी बेरोजगारी है। यहां पे 23% है युवाओं की, वहां पे 12% है। तो तकरीबन दुगनी बेरोजगारी हिंदुस्तान में है। बांग्लादेश से ज्यादा है, भूटान से ज्यादा है। जो छोटे उद्योग हैं, छोटे व्यापारी हैं, छोटे बिजनेसेस हैं, उन सब को खत्म कर दिया। कैसे? जीएसटी और नोटबंदी से। तो इससे भयंकर बेरोजगारी फैली है। दूसरा अन्याय सामाजिक अन्याय। इस देश में पिछड़े लोग कितने हैं? 50%। आदिवासी कितने हैं? 8%। दलित कितने हैं? 15%। कितना होता है? 73 होता है। अब आप देखो, हिंदुस्तान को 90 सबसे बड़े ब्यूरोक्रेट चलाते हैं, आईएएस अफसर, वो पूरे बजट को बांटते हैं। 73% आबादी के 3 ओबीसी, 3 दलित और 1 आदिवासी। और अगर आप बजट को देखें तो 6% बजट ये लोग देखते हैं। हमने जाति जनगणना की बात उठाई, हमने सिर्फ ये कहा देखिए, जैसे किसी को चोट लगती है, आपको कभी चोट लगी है, अस्पताल गए आप, पहला काम डॉक्टर ने क्या कहा? एक्सरे कराओ। कहा ना कि भैया हाथ टूटा है, लगता है हाथ टूटा है, एक्सरे कराओ। तो हमने कहा कि भैया हिंदुस्तान का एक्सरे करा देते हैं, जाति जनगणना करा देते हैं, पता लग जाएगा पिछड़े कितने, दलित कितने, आदिवासी कितने, गरीब कितने, दलितों के हाथ में कितना है। नरेंद्र मोदी जी कहते हैं नहीं, हिंदुस्तान में तो कोई जात ही नहीं है, दो ही जात है, एक गरीब है एक अमीर है। अच्छा, अगर दो ही जात है तो फिर आप ओबीसी कैसे हो गए?
पहले आप कहते थे हम ओबीसी हैं, हम ओबीसी हैं, हम ओबीसी हैं। अब हमने एक्सरे की बात की, जाति जनगणना की बात की, आप कहते हो भैया इस देश में तो ओबीसी है ही नहीं, पिछड़े है ही नहीं, सिर्फ दो जात है। नारेगा की लिस्ट निकालो आप, ठीक है, मजदूरों की लिस्ट निकालो, उसमें आपको 73% दिख जाएंगे। ये जो सड़क बनाते हैं इनकी लिस्ट निकालो, इनकी लिस्ट में आपको सब दिख जाएंगे। यहां आपको पिछड़े दिख जाएंगे, दलित दिख जाएंगे, आदिवासी दिख जाएंगे। तो मैं सिर्फ यह कह रहा हूं कि अगर मजदूरों की लिस्ट में 73% दिख सकते हैं तो बड़े बड़े उद्योगपतियों की लिस्ट में क्यों नहीं दिख सकते? पहले क्या होता था, पहले इनके लिए रास्ता बनता था। कैसे बनता था? पब्लिक सेक्टर हुआ करता था। आपको याद होगा BHEL, HEL, ये सब कंपनियां थी, सरकारी नौकरियां लगती थी, इसमें इन लोगों का रास्ता बन जाता था। अब क्या कर रहे हैं, पूरा का पूरा प्राइवेटाइज कर रहे हैं। तो ये सारे के सारे रास्ते एक के बाद एक 73% के लिए बंद किए जा रहे हैं। तो यही मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं। मेरे मुताबिक यह अन्याय है आपके खिलाफ, इसलिए मैं आपके सामने ये बात रख रहा हूं कि अगर हमें देश को मजबूत करना है तो 73% जो आबादी है उनको कहीं ना कहीं तो रास्ता मिलना चाहिए। तो बस मैं यही कह रहा हूं, और इसलिए हमने भारत जोड़ो यात्रा में न्याय जोड़ दिया। तो यही सच्चाई है, ये मैं आपके सामने रखना चाहता था। आपने इतने प्यार से मेरी बात सुनी, इसके लिए दिल से धन्यवाद।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आज हम इस कार्यक्रम में आपसे विदा लेते हैं। आप अन्य खबरों के लिए बने रहें। राष्ट्र सर्वप्रथम, वंदे मातरम, जाग उठा है भारत।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।